ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव। नमस्कार दोस्तों, मैं नित्यानंद पांडे आपके अपने चैनल Nitya Sadhna में आपका स्वागत करते हैं। तो दोस्तों, आज हम चर्चा करेंगे Vishnu sahstranaam paath। Vishnu sahstranaam का पाठ करने का सही विधि क्या है, Vishnu sahstranaam paath करने की सही समय क्या है। अगर किसी मनोकामना, कोई इच्छा से अगर आप करते हैं तो 40 दिनों तक अगर लगातार इस पाठ का जाप करते हैं तो आपकी किसी भी प्रकार की मनोकामना वह पूर्ण हो जाती है। Vishnu sahstranaam का पाठ करने से माता लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं और चारों दिशाओं से खींची चली जाती हैं। दोस्तों, Vishnu sahstranaam का पाठ पढ़ते समय कौन सी हमें सावधानियां रखनी चाहिए, यह सब जानकारी आपको इस वीडियो में प्राप्त होगी। दोस्तों, संसार का सबसे शक्तिशाली अगर स्रोत है तो मात्र एक Vishnu sahstranaam का पाठ है। इस पाठ को करने से धन संबंधी समस्या दूर हो जाती है, नौकरी व्यवसाय में सब में लाभ होता है। Vishnu sahstranaam के पाठ में विष्णु जी के हजार नामों का वर्णन किया गया है और विष्णु जी के एक एक नाम एक एक मंत्र के बराबर होता है। अगर आप Vishnu sahstranaam का पाठ करते हैं तो हजार मंत्र का उच्चारण आप प्रतिदिन करते हैं। इस पाठ को पढ़ने से आपके ग्रह नक्षत्र नियंत्रित कर सकते हैं, लेकिन अगर बुध ग्रह है तो इसके लिए बहुत ही उत्तम होता है। बुध ग्रह आपके अनुरूप हो जाएगा अगर इस पाठ को आप करते हैं तो। इस पाठ को करने से जो भी आपको बाधाएं आ रही हैं वह दूर हो जाएंगी। इस पाठ को आप करें। पाठ अगर आप नहीं पढ़ सकते, यह संस्कृत में होता है, अगर इस पाठ का आप पढ़ने में आपको दिक्कत होती है, इस पाठ को आप नहीं कर सकते तो आप हिंदी में पढ़ सकते हैं। हिंदी में भी अगर नहीं पढ़ सकते तो आप मोबाइल में म्यूजिक सिस्टम में इस मंत्र को चला करके सुन सकते हैं। अगली चीज़ बताना चाहूँगा, इस पाठ को अशुद्ध नहीं पढ़ना चाहिए और इस पाठ का जब भी आप जाप करें धीरे धीरे करना चाहिए। जैसे जल्दी जल्दी आपको इस पाठ का जाप नहीं करना चाहिए, नहीं पढ़ना चाहिए। जहाँ भगवान विष्णु की पूजा होती है, आराधना होती है, इस पाठ को आप करते हैं वहाँ माँ लक्ष्मी स्वयं प्रसन्न होती हैं और माँ लक्ष्मी स्वयं विराजमान होती हैं। जिस जातक का गुरु नीच की स्थिति में होता है, अगर वह जातक इस पाठ को करता है तो उसका गुरु ग्रह मजबूत होता है। इस पाठ को वह जातक जरूर करे। मैं यह स्वयं का अनुभव बता रहा हूँ, यह बहुत ही लाभकारी पाठ है। दोस्तों, इस पाठ को आप जरूर करें। वैसे Vishnu sahstranaam का पाठ जब आप पढ़ सकते हैं तो पढ़ें।
अगर आप नहीं पढ़ सकते हैं तभी आप म्यूजिक सिस्टम या टेप रिकॉर्डर में आप इसे सुनें। अगर आपका व्यापार नहीं चल रहा है, आपकी दुकान नहीं चल रही है, तो जब भी आप दुकान पर जाते हैं तो पूजा पाठ करने के बाद में इस पाठ को जब आपको टाइम मिलता है तो आप बैठ करके पढ़ सकते हैं, सुबह में, दोपहर में, शाम में। आप अगर 40 दिनों तक लगातार इस पाठ का जाप करते हैं तो आपको स्वयं में बदलाव दिखने लगेगा। यह बहुत ही चमत्कारी उपाय है। संस्कृत हमारी देव भाषा है। अगर संस्कृत में आप इस पाठ को करते हैं तो बहुत ही उत्तम फल की प्राप्ति होगी। तो दोस्तों, मैं फिर बताना चाहूँगा इस पाठ को करने का नियम क्या है। जो जातक इस पाठ को करता है उस व्यक्ति को सात्विक भोजन करना चाहिए। मीट, मछली, मदिरा इस सब से बचना चाहिए। इस पाठ को करते समय पीला वस्त्र अगर आप धारण करते हैं तो बहुत ही उत्तम होगा। दूसरी चीज़, अगर आप घर पे करते हैं या आप संभव हो सके तो गुड़ या पीली मिठाइयों का भोग जरूर लगाना चाहिए। इस पाठ को करने से घर में धन संपदा, धन्य धान्य, सुख संपदा बनी रहती है। दोस्तों, जिस जातक का बृहस्पति ग्रह कमजोर है, बृहस्पति से पीड़ा मिल रही है, उसके मुक्ति के लिए, या बृहस्पति कुंडली में कमजोर है तो इस वह जातक इस पाठ को करता है तो उसे उत्तम फल की प्राप्ति होती है। बृहस्पति ग्रह मजबूत होता है। विवाह में बाधा है, दाम्पत्य जीवन में बाधा है, धन की कमी है, संतान की प्राप्ति में बाधा आ रही है, नौकरी में बाधा आ रही है, व्यापार नहीं चल रहा है, सब परेशानियों का मात्र एक निवारण अगर इस पाठ को आप कर लेते हैं, Vishnu sahstranaam का पाठ करते हैं तो बहुत ही उत्तम फल की प्राप्ति होती है। अगर किसी मनोकामना से आप कर रहे हैं, वह मनोकामना बहुत से उपाय कर किए हैं, आपका पूर्ण नहीं हो पा रहा है, तो आप बृहस्पतिवार के दिन इस मंत्र का जाप जरूर करें। Vishnu sahstranaam का पाठ अवश्य करें। 40 दिनों तक लगातार करें, आपकी किसी भी प्रकार की मनोकामना होगी वह पूर्ण हो जाएगी। तो दोस्तों, मिलते हैं कुछ ऐसी ही ज्ञानवर्धक वीडियो के साथ। धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो इसे लाइक करें, शेयर करें।